हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम रवि है। Gyaan Hindi Tips में आप सभी का फिर से स्वागत है। अगर आप crypto इन्वेस्टर हैं या आप cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। जिस तरह से cryptocurrency मार्केट में इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, टोटल cryptocurrency मार्केट की बात करें तो 1.83 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है। इस लेवल पे आने के बाद cryptocurrency मार्केट यहां से ऊपर की तरफ जाएगा या फिर यहां से रिवर्स मोमेंट ले सकता है। हमें cryptocurrency मार्केट में इस वक्त एंट्री लेनी चाहिए या हमें एंट्री लेने के लिए वेट करना चाहिए, ये सारी डिटेल अभी इसी वीडियो में आगे चल के स्टेप बाय स्टेप हम जानेंगे और अच्छे से समझेंगे। अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। आज का ये वीडियो हम एजुकेशन पर्पज से बना रहे हैं। अगर आप कभी भी कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो खुद से रिसर्च कर लीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कांटेक्ट कर लीजिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं cryptocurrency मार्केट 3% अप चल रहा है और टोटल मार्केट कैपिटल आप देखेंगे 1.83 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है। पिछले कुछ दिनों में cryptocurrency मार्केट में बहुत ही अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। अगर bitcoin की बात करें तो देख सकते हैं bitcoin में भी बहुत ही अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। bitcoin इस वक्त पैंतालीस हजार डॉलर पे पहुंच चुका है, जो कि 28,000 डॉलर का टेस्ट कर चुका है, 28,000 डॉलर तक जा चुका है और यहाँ पर इस वक्त काफी अच्छा रिकवरी भी दे चुका है। पिछले 24 घंटे में bitcoin ने 4.37% का ग्रोथ दिया है और पिछले 7 दिनों की बात करें तो 6.29% का इसने ग्रोथ दिया है। bitcoin के साथ साथ आप देखेंगे जितने भी अदर crypto टोकन्स है, crypto कॉइन्स है, उन सभी के सभी टोकन्स में यहाँ पर बहुत ही अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है। bitcoin में यहाँ पर बहुत ही अच्छी रिकवरी देखने को हमें मिल रही है, जिस वजह से सारे के सारे टोकन्स, सारे altcoins यहाँ पर अच्छा खासा मूवमेंट दिखा रहे हैं। dogecoin की बात करें तो देख सकते हैं पिछले 24 घंटे में dogecoin ने 27% का ग्रोथ दिया है और पिछले 7 दिनों में dogecoin ने 25% का यहाँ पर ग्रोथ दिया है। उसी तरह से यहाँ जितने भी टोकन्स आप देखेंगे सभी टोकन्स में आपको बहुत ही अच्छी रिकवरी देखने को मिलेगी। तो आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि bitcoin में जो रिकवरी हमें देखने को मिल रही है, ये रिकवरी कब तक बनी रहेगी और किस लेवल पे जाके यहाँ पर bitcoin में हमें दोबारा से गिरावट देखने को मिल सकती है। तो ये सारी चीजें अभी हम wazirx के साइट पे जाके देखेंगे। तो आप देख सकते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे मैंने wazirx का साइट ओपन कर लिया है। अगर आप लोगों के पास wazirx में अकाउंट नहीं है तो wazirx में अकाउंट बना सकते हैं। wazirx India का मोस्ट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है, जहां पर आप अपने पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और काफी अच्छी रिटर्न्स आप अर्न कर सकते हैं।
wazirx पे ट्रेडिंग करना बहुत ही सिंपल है। इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही आपको ये वीडियो एंड होने के बाद वो वीडियो आपको स्क्रीन पे नजर आ जाएगी। तो चलिए टॉपिक पे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं bitcoin नजर आ रहा है। हम bitcoin को ओपन कर लेते हैं और ये bitcoin का चार्ट हमारे सामने खुल चुका है। अब इस चार्ट को देखेंगे और समझेंगे कि bitcoin किस लेवल तक जाएगा और कहां से bitcoin में एक गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। तो चलिए इस ग्राफ को पहले मैं जूम कर लेता हूं ताकि मुझे बताने में और आपको समझने में काफी आसानी हो सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं bitcoin का ग्राफ मैंने ओपन कर लिया है, जूम भी कर लिया है और यहाँ पर कुछ लाइंस आपको नजर आ रही होंगी। पहले जो वीडियोस मैंने बनाए थे bitcoin को लेके, जिस वक्त bitcoin का वैल्यू गिर रहा था, ये लाइंस उस वक्त मैंने ड्रॉ किया था और यहाँ पर हमने देखा था और जाना था कि इन दोनों लाइन के बीच में bitcoin मूव कर रहा है और जैसे ही इस लाइन को ये ब्रेक करके निकलता है तो इसमें हमें एक अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकती है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पर 42,000 का ये लेवल था जिसे ब्रेक करके इस वक्त ये 45,000 के लेवल पे bitcoin पहुंच चुका है। अब इस 45,000 के लेवल की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस लेवल पे इसे बहुत ही अच्छे सपोर्ट यहाँ पर है, जो कि फरवरी महीने में इन सपोर्ट को लेके ये काफी अच्छा ऊपर गया था और ऑल टाइम हाई इसने मारा था 64,500 के आसपास और इस वक्त ये उसी सपोर्ट लेवल के आसपास ये सरवाइव कर रहा है। यहाँ से अगर ये 500 पॉइंट भी ऊपर उठता है, it means मान लीजिए कि अगर bitcoin यहाँ से 45,500 को क्रॉस कर लेता है तो हमें बहुत ही जल्द bitcoin में एक अच्छा नंबर देखने को मिल सकता है। लेकिन एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा कि जैसे ही ये 46 या 47,000 का लेवल टच करेगा, वहां से bitcoin दोबारा से नीचे की तरफ आता हुआ हमें दिखेगा और दोबारा से वो 44,000 या 44,500 के आसपास आ सकता है और उसके बाद फिर ये ऊपर निकलेगा तो 50,000 का लेवल भी ये क्रॉस करके निकल जाएगा। तो bitcoin में अगर एंट्री लेने की अगर बात करें तो bitcoin में करंट लेवल पे भी हम एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि करंट लेवल आप देख सकते हैं अराउंड 45,000 के आसपास चल रहा है। यहाँ से ये 1500 डॉलर ऊपर जाएगा और वहां से ये एक छोटा सा गिरावट हमें दिखा सकता है, लेकिन वो छोटी सी गिरावट बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए रहेगी और उसके बाद ये 50,000 का नंबर हमें बहुत ही आसानी से दिखाएगा। तो आप चाहें तो उस गिरावट का भी इंतजार कर सकते हैं या तो फिर अगर आप चाहें तो करंट लेवल पे भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज मैं फिर से कहना चाहूंगा कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं। अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अपने रिसर्च कर लीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कांटेक्ट जरूर कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि bitcoin के अलावा जो अदर टोकन्स है, altcoins है, उनकी क्या पोजीशंस है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, अगर इसे मैं यहाँ पर चेंज सेक्शन पे क्लिक करता हूँ तो देखेंगे यहाँ पर जितने भी टोकन्स आपको दिख रहे हैं काफी अच्छा ग्रोथ इनमें भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे एक पुश टोकन आपको नजर आ रहा है, पुश टोकन 50% के आसपास एक दिन में ग्रोथ दे चुका है। dogecoin की बात करें तो 27% का ग्रोथ dogecoin ने दे दिया है। शिबा इनु टोकन की बात करें तो 25% से ज्यादा इसने एक दिन में इसने ग्रोथ दे दिया है। इसी तरह से जितने भी टोकन्स आपको नजर आएंगे यहाँ पर सारे के सारे टोकन में बहुत ही अच्छा यहाँ पर हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है, बहुत ही अच्छा रिकवरी हमें देखने को मिल रहा है। और ये सारा का सारा रिकवरी इसलिए है क्योंकि bitcoin में हमें बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। bitcoin में जितना ज्यादा ग्रोथ आएगा उतना ही ज्यादा हमें ऑल्ट टोकन्स में ग्रोथ देखने को मिलेगा। अब जैसे ही bitcoin का प्राइस 50,000 क्रॉस करेगा तो यहाँ पर जितने भी altcoins है इन सभी के सभी ऑल्ट कॉइन के प्राइस आसमान छूने लगेंगे, काफी अच्छे रिटर्न्स यहाँ से भी देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल अगर इस वीडियो को हम समराइज करें तो यहाँ पर एक ही चीज नजर आती है कि bitcoin एक अच्छे फॉर्म में चल रहा है, bitcoin में एक बुल रन देखने को मिल रहा है। यहाँ से bitcoin अगर थोड़ा सा भी ऊपर की तरफ जाता है, जैसे ही 45,500 का लेवल bitcoin टच कर लेता है तो यहाँ से हमें एक बहुत ही अच्छा, अ, नंबर देखने को मिल सकता है और 50,000 का लेवल हमें बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकता है। वीडियो बनाते बनाते आप देखेंगे कि bitcoin का प्राइस यहाँ पर 45,300 तक पहुंच चुका है, जो कि अभी कुछ समय पहले ये 45,000 से भी थोड़ा सा कम वैल्यू चल रहा था। तो आप समझ सकते हैं कि bitcoin में कितना अच्छा बुल रन चल रहा है। बहुत ही जल्द bitcoin अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करके अपना एक नया ऑल टाइम हाई बनाएगा और उसी के साथ जितने भी altcoins हैं उन सभी के सभी टोकन्स के प्राइस में बहुत ही अच्छे नंबर हमें देखने को मिल सकते हैं। I hope आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी बेनिफिशियल रहा होगा। इस तरह की और भी कई सारी वीडियोस आने वाले समय में बनाने वाला हूं। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। आज का ये वीडियो यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।